यूपी के जलस्वक्ती मंत्री सौतंतर देव सिहं का बड़ा बयान सामने आया है और उन्हें कहा कि 2014 के बाद से देश में कितना आतंक था ये हम सभी ने देखा है श्रीनिगर से लेकर ताज होटल तक बंफटते थे लेकिन जब से 2014 के बाद कैंद्र में मोधी सरकार आई है त सब का जाल भा गया है प्रदेश का चहुं मुखी बोकास हो रहा है है ताज होटल और कहीं मंदीर में कंसा दौन में का ओभान चऊदा के बाद हिंदुस्तान में में हिंदुस्तान में बंन हो गया है अधरिंस मोखिजी का सासना राज जी चे अंदर 17 के पहले आप देखे थे तरो अधर-प्रक प्रिदेश के अंदर अधरिंस मोधी जी के कारण सटकों का जाल पैल गया है त्रेन कई राज्यों से जुड़ गये हैं एयर कनेक्टिटी मिल चुका इसका दुनिया के लोग युद्ध्या में आज आएंगे आने के खारान जो आसपास के जन्पद हैं जिले हैं ऐसे सभी जन्पदों के लोगों को लाम मिनने वाला है चाहे होटल हो रिष्टोरेंट हो यह रिक्सा चालक हो रिक्सा चालक हो या दुकान छोटे छोटे जितने रिष्टोरेंट होटल है वह सभी को जो परेटक बाहर से दुनिया से आने वाले देश से आने वाले हैं अब परेटकों के संक्या बढ़ेगी लाखों लोगों का जिसके करण लोकल के लोगों को खनूर से चलेगा रास्ते में जितने धाबा होटल रहेंगे वो समी को लाब मिलने वाला है इसलिए